VScode का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट फंक्शन जो टीचिंग के लिए बहुत ही अच्छा रहता है जब आपने किसी को कुछ समझाना होता है या सीखना होता है या सिखाना होता है, इसको बोलते हैं screencasting, यानी कि जो भी आप की प्रेस करें वो स्ट्रोक VScode के ऊपर नज़र आए। मैं आपको भी दिखाता हूँ कैसे इसको सेट करते हैं। आपने VScode ओपन कर लेना है, कंट्रोल शिफ्ट पी, ये तीन चीज़ें दबानी है, कंट्रोल शिफ्ट पी। मैं आपको यहाँ पे लिख के बता देता हूँ कौन कौन सी चीज़ें हैं। C T R L control plus shift plus P. इससे क्या होगा, आपके पास सेटिंग्स ओपन हो जाएंगी। ठीक है, मैं यहाँ पे प्रेस करता हूँ कंट्रोल शिफ्ट पी, यहाँ पे आप देख सकते हैं कि मेरे पास सेटिंग ओपन हो गई है। मैं जैसे टॉगल स्क्रीन कास्ट मोड इस पर क्लिक करूँगा, नाउ यू विल सी मैं कुछ भी प्रेस करता हूँ वो आपके पास नीचे आपको नजर आ रहा है। ठीक है, this is how it works. Toggle screenshot, मैं यहाँ पे कंट्रोल शिफ्ट पी लिखता हूँ, यहाँ पे लिखता हूँ टॉगल स्क्रीन कास्ट मोड, और अगर आप चेक करें तो यहाँ पे ऑटोमेटिकली इसको मैंने टॉगल कर दिया। मैं दोबारा से इसे प्रेस करके दोबारा से ऑन करूँगा तो ये दोबारा से ऑन हो जाएगा। This is how it works. अगर आप चाहते हैं स्क्रीन कास्ट को और भी ज़्यादा सेटिंग में लेके जाना तो आप यहाँ पे लिखें स्क्रीन कास्ट। स्क्रीन कास्ट करने के बाद यहाँ पे आप चेक कर सकते हैं कि फॉन्ट साइज़ क्या रखना है। फॉर एग्जांपल मैं इसको कर देता हूँ 24। जैसे मैं इसको करूँगा, लेट्स सी अब हमारे पास क्या आ रहा है, and then you can see कि control how long it works, 800 की वैल्यू कौन से कलर में आपने करना है वो आप लिख सकते हैं। यहाँ पे control the size in pixel of the mouse indicator in screen cast mode 20 करना है, या इसको आपने बड़ा रखना है या छोटा रखना है। फॉर एग्जांपल इसको मैं अगर कर दूं 40, then it will you will see कि हमारे पास जो है ये वैल्यू चेंज हो जाएगी। Control the vertical offset of the screen cast mode overlay from the bottom, इसको मैं 10 कर देता हूँ ताकि ये और भी नीचे जाए। लेट्स सी, अब देखिएगा मैं इसको 40 किया था, मैं इसको कर देता हूँ 20। नाउ यू सी कि मेरे पास ये इस तरीके से नीचे को आ गया। अगर मैं इसका जूम यहाँ पे फॉन्ट साइज और भी बढ़ाना चाहूँ तो मैं इसको 55 भी कर सकता हूँ and it will change. Look यहाँ पे चेंज हो रहा है, राइट। तो मैं यहाँ पे 800 रखता हूँ, इसको 55 कर देता हूँ या मैं इसको 40 ही रखता हूँ। सो ना कोई ज़्यादा बड़ा ना इसको बहुत ज़्यादा कम रखना है। मैं सेटिंग्स बंद करता हूँ, कंट्रोल शिफ्ट पी दबाता हूँ। यू सी कि आपके पास जो भी मैं चीज़ प्रेस कर रहा हूँ वो नीचे आपके पास आ रही है। ये एस्केप प्रेस किया, आपके पास एस्केप आ गया। मैंने जी प्रेस किया, आपके पास जी आ गया, एंड सो ऑन। तो इस तरीके से आपको समझ आती जाएगी and people who are learning from this course उनको भी समझ आती जाएगी मैं कौन सी की कब प्रेस कर रहा हूँ। ठीक हो गया। See you in the next one.